आज हम लोग बात करेंगे इकोनोमाइज़र के बारे में, heat exchanger के बारे में। इकोनोमाइज़र क्या होता है, heat exchanger क्या होता है और हम लोग उसे क्यों यूज़ करते हैं और कहाँ कहाँ पे यूज़ करते हैं। बहुत सारे chiller प्लांट में, chiller system में, hvac system में, एच मतलब hvac system में बहुत सारे जगहों पे यूज़ किया जाता है। तो इसका क्या कारण है और हम लोग क्यों यूज़ करते हैं और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो ये video आप लोगों के लिए बहुत ही ख़ास होने वाली है। जो भाई हमारे training ले रहे हैं या जो भाई हमारे काम कर रहे हैं साइट पे या जो भाई हमारे interview के लिए जा रहे हैं, चाहे वो hvac technician के interview के लिए जाएँ या फिर वो chiller टेक्नीशियन के interview के लिए जाएँ या फिर सुपरवाइज़र के interview के लिए जाएँ, उन सब के लिए video बहुत ही काम की होने वाली है। इसलिए video को लास्ट तक देखें, स्किप ना करें। और अगर video अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर दें। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, क्या पता उन्हें भी इसकी ज़रूरत हो। तो दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि इकोनोमाइज़र क्या होता है। तो इकोनोमाइज़र लाइन आप लोग जानते होंगे, बहुत सारे chiller system में, chiller प्लांट में इकोनोमाइज़र लाइन होता है। इकोनोमाइज़र हमेशा ज़्यादातर जगहों पे जो हमारे कंप्रेसर का जो वाइंडिंग एरिया होता है, स्क्रू कंप्रेसर में जो बॉडी एरिया होता है, उसको ठंडा करने के लिए दिया जाता है। और heat exchanger की अगर बात करें तो प्लेट टाइप Heat exchanger है कैरियर थर्टी एक्स ए, उसमें heat exchanger जो प्लेट टाइप है वो यूज़ किया जाता है और बहुत सारे चिलरों में, यॉर्क वगैरह में भी, ट्रेन के chiller में भी यूज़ किया जाता है। तो आपका कोई सा भी chiller हो, अगर वहाँ पे ये यूज़ किया जा रहा है, चाहे वो एयर कूल्ड हो, वाटर कूल्ड हो, तो आप लोग इस तरीके से इसको समझ लेंगे जैसे मैं बता रहा हूँ। प्लेट टाइप Heat exchanger का क्या, क्या काम होता है? Heat exchanger किसी तरह का भी heat exchanger हो, उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये हीट को एक्सचेंज करना। हीट को एक्सचेंज करना, अगर कोई ठंडी gas आ रही है और वहाँ से gas, गर्म gas गुजर रही है, तो उसके आपस में ये टचअप करेगा और क्या करेगा, ठंडी gas थोड़ा नॉर्मल हो जाएगा और जो गर्म gas है उसको थोड़ी ठंडी कर देगा। ये अब आपस में हीट एक्सचेंज कर रहा है, इसी को बोलते हैं heat exchanger. तो यहाँ पे बात करते हैं जो कैरियर का थर्टी एक्स ए मॉडल है chiller का, उसमें जो heat exchanger लगा हुआ है, तो आप लोग जानते हैं लिक्विड लाइन है। जैसे मैं साथ साथ में आप लोगों को पिक्चर भी दिखाता हूँ। जो heat exchanger है वहाँ पे आप लोग देखेंगे लिक्विड लाइन है। लिक्विड लाइन एक हमारा किधर से आ रहा है, कंडेंसर से आ रहा है। कंडेंसर में आप लोग बहुत बार मैं बता चुका हूँ, refrigeration cycle बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट्स है सभी रेफ्रिजरेशन सिस्टम का। तो ये जो हमारा लिक्विड लाइन होता है, यहाँ पे लिक्विड gas होती है, लिक्विड फॉर्म में gas होती है। कंडेंसेशन होने के बाद gas वेपर से लिक्विड में चेंज हो जाती है। दो तरह के पाइपलाइंस हैं, आप लोग देखेंगे अगर, तो एक हमारा लिक्विड लाइन है और दूसरा हमारा जो है वो लिक्विड लाइन से एक दूसरी लाइन गई हुई है, वो भी जा रही है heat exchanger में। तो heat exchanger से पहले उसमें expansion valve लगा हुआ है। क्यों लगा हुआ है कि heat exchanger के अंदर वो cooling करना चाहता है। एग्जाम्पल आप लोगों को बता रहा हूँ। और जो दूसरा लिक्विड लाइन है वो heat exchanger के बाद उसमें expansion valve लगाया गया है कि हीट एक्सचेंज करने के बाद वो cooling प्रॉपर करेगा और evaporator को देगा। तो इसमें क्या होता है, एफिशिएंसी बढ़ती है। कैसे कि जो आपका एक लाइन इकोनोमाइजर लाइन है जो लिक्विड लाइन में लगा हुआ, उसमें heat exchanger से पहले expansion valve लगा हुआ है, तो वो क्या कर रहा है, लिक्विड ले रहा है और cooling करके जो उसका प्लेट है, प्लेट टाइप heat exchanger है, उसको ये ठंडा कर रहा है। ठंडा कर रहा है तो जो अगर मान लीजिए कि कंडेंसेशन अच्छे तरीके से नहीं हुआ, बहुत बार हमारा कंडेंसर गंदा होता है या कंडेंसर फैन ख़राब होता है या कोई ऐसी प्रॉब्लम होती है, तो अगर उसमें वेपर रह जाता है तो उससे एफिशिएंसी अच्छी नहीं मिल पाती हम लोगों को। इसलिए एफिशिएंसी अच्छी करने के लिए chiller की, कंप्रेसर की और cooling की एफिशिएंसी अच्छी करने के लिए इस चीज़ को लगाया जाता है। तो क्या होता है, दो तरह के फ़ायदे होते हैं इसमें। एक तो ये होता है कि लिक्विड जब वापस आया कंडेंसर से तो heat exchanger के अंदर जा रहा है, तो उस टाइम अगर उसमें थोड़ा भी वेपर है तो उसको ये फिर से लिक्विड फॉर्म में चेंज कर देगा। मतलब सब cooling जो आप लोग जानते हैं, superheat सब cooling, बहुत सारे interview में इस क्वेश्चन को पूछा जाता है। इसी तरह heat exchanger के बारे में भी interview में भी पूछा जाता है। तो वहाँ पे क्या हीट एक्सचेंज क्यों करना है, सब cooling अच्छा करेगा। सब cooling का मतलब ये होता है कि जो हमारा कंडेंसर टेम्परेचर है वहाँ पे जो हमने फैन से या जो हमारा एयर एयर फोर्स से या फिर पानी से, वाटर से जो हमने कंडेंसेशन किया, लिक्विड फॉर्म में चेंज किया gas को, वहाँ से फिर टेम्परेचर उसने डाउन कर दिया। तो लिक्विड फॉर्म में चेंज होने के बाद कंडेंसर के टेम्परेचर से लिक्विड का टेम्परेचर कितना डाउन हुआ, वो सब cooling है। अगर मान लीजिए कि cooling कम हुई, कंडेंसर गंदा था या फैन मोटर ख़राब था, तो उसमें क्या होगा, कंडेंसर कंडेंसेशन सही नहीं हो पाया। इसके कारण क्या होगा कि सब cooling सही नहीं आएगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं बताऊं तो स्टैंडर्ड सब cooling अगर हम मान लेते हैं 15 डिग्री फ़ारेनहाइट, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है जी, यहाँ पे 20 डिग्री फ़ारेनहाइट आ रहा है, 25 डिग्री फ़ारेनहाइट आ रहा है, तो उसमें क्या होगा, सब cooling सही नहीं होगा। तो इसको सही करने के लिए heat exchanger काम कर रहा है। Heat exchanger में अगर ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो वो क्या होगा, जो इकोनोमाइजर लाइन है वहाँ से वहाँ से expansion valve में ठंडा करके gas को cooling करके और वो दे रहा है, किधर दे रहा है, ये दे रहा है heat exchanger में, प्लेट टाइप जो heat exchanger मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ उसमें। और उधर से हमारा लिक्विड लाइन आ रहा है और वो जा रहा है heat exchanger में। तो क्या हुआ, लिक्विड लाइन ने हीट एक्सचेंज कर लिया इकोनोमाइजर लाइन के साथ, इकोनोमाइजर लाइन ने ठंडा किया और लिक्विड लाइन ने उसकी ठंडक ले ली। तो उससे क्या हुआ, जो वेपर वगैरह बचा हुआ है, सब cooling अगर अच्छा नहीं हो रहा है तो उस सब cooling को प्रॉपर कर देगा ये heat exchanger. उसके बाद यहाँ से gas निकलेगी और expansion valve में प्रॉपर लिक्विड फॉर्म में जाएगी। उसके बाद evaporator में इंटर करेगी और cooling की एफिशिएंसी जो chiller की और कंप्रेसर की बहुत अच्छी हो जाएगी। और दूसरा इसका जो काम इसने क्या किया कि इकोनोमाइज़र लाइन से जब इसने gas लिया, इसने जब ठंडा किया, तो आप लोग जानते हैं कंप्रेसर कोई सा भी हो, चाहे वो स्प्लिट ac का हो, पैकेज का हो या किसी भी air conditioner का हो, उसमें क्या होता है evaporator में cooling करने के बाद ये जो सक्शन का लाइन रिटर्न आता है वो ठंडा होता है, आप लोग जानते होंगे, लेकिन वो वेपर फॉर्म में होता है। तो इसी तरीके से जब हमने इकोनोमाइज़र लाइन में एक तरह से मान लें कि evaporator है ये heat exchanger, तो हम evaporator में हीट एक्सचेंज करते हैं रूम के साथ और इसमें हमने हीट एक्सचेंज किया लिक्विड लाइन के साथ। तो इकोनोमाइज़र लाइन से heat exchanger के अंदर gas गई, ठंडी हुई और लिक्विड लाइन ने इसकी ठंडक ले ली और लिक्विड प्रॉपर हो गया। बाद में ये ठंडा vapour gas, cold vapour gas किधर गया वापस, ये गया कंप्रेसर में। कंप्रेसर में कहीं भी हर तरह के डिफरेंट मॉडल में कहीं भी हो सकता है, आप लोगों को वो लाइन देखनी पड़ेगी किधर है। किसी किसी मॉडल में ख़ास करके बॉडी पे लगा हुआ आता है और वो स्टेटर के एरिया में लगा होता है, क्योंकि वो एरिया थोड़ा हीट होता है उसको ठंडी ठंडक पहुंचाने के लिए। और दूसरी बात ये होती है कि इसमें लिक्विड फॉर्म नहीं होता है, वेपर में जाता है, क्योंकि वहाँ पे जब हीट एक्सचेंज हो गया तो ये gas फिर दोबारा वेपर में चेंज हो जाती है। तो इसलिए ये heat exchanger ऐसे काम करता है। और कहीं कहीं पे आपको heat exchanger अगर नहीं मिलेगा तो वहाँ पे expansion valve या सोलोनाइड कॉयल, जो सोलोनाइड कॉयल होता है वो यूज़ होता है। क्यों? उसको भी यूज़ किया जाता है कंप्रेसर को ठंडक देने के लिए। तो ये दो कारण है, हमको दो फ़ायदा हो गया। एक तो लिक्विड प्रॉपर हो गया gas का जो अगर रह गया हो कंडेंसेशन में, और दूसरा ये कि कंप्रेसर ज़्यादा हमारा गर्म नहीं होगा तो एफिशिएंसी उसकी अच्छी होगी और अच्छा स्मूथ चलेगा, तो हमारे लिए वो बहुत ही अच्छा है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये video सही समझ में आया होगा। video अगर अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर दें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, क्या बताऊँ उन्हें भी इसकी ज़रूरत हो। और अगर आप लोगों के पास कोई टॉपिक है आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है तो video के नीचे ज़रूर आप लोग कमेंट करें, ताकि मैं उस टॉपिक पे आप लोगों के लिए स्पेशली video बना दूं। ये भी video कई सारे भाइयों ने कमेंट किया था कि heat exchanger के बारे में video बनाने के लिए, इसलिए मैंने ये video बनाया है। और मेरे video को अगर आप लोग चाहें तो कहीं भी फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ट्विटर, जहां भी आप लोग चाहें शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे और मेरे इस चैनल को सपोर्ट करें। तो दोस्तों चलिए जल्दी मिलता हूँ नेक्स्ट video में। Thank you very much for watching my video. Bye bye.